हाँ जी दोस्तों तो क्या खितम किया हमने money market operation का theory है अब बात करते हैं किसके practical कि practical में न इस्पेशली मैं फिर से बोल दूँ यह सिर्फ और सिर्फ किन लोगों के लिए old syllabus के लिए chapter है money market options अब बिल्गल simple सा chapter और theory हमने cover कि अब बात करते है practical हो practical बड़ी simple से questions है already हमने security analysis में cover कर रखा है पर यह question में अलग से करवा देता हूं खास बात है कि मैं आपको PM के ही question करवाऊंगा उसी sequence में कराऊंगा जिस sequence में PM में है तो बस start कर देते simple simple पहला question उठा रहा है आप sir हम कहां से question एक तो सामने दिख रहा दूसरा practice manual खोल लोगे ना दूसारे question वहीं सही है लिकर Reserve Bank of India first question रहा है Reserve Bank of India sold 91 day treasury bill sir reserve bank treasury bill issue करता है हां भाई हां treasury bill मैंने आपको क्या बताया था थोड़ा सा revise भी कर लेते treasury bill किसको पैसो की जरूत है central government को short term के लिए पैसो की जरूत है तो वह Reserve Bank of India से बोल सकता कि आप treasury bill issue कीजिए लोगों से अभी पैसे लोगों से मतलब वह एक्चुली auction होता ही आपको पता है लोगों से अभी पैसे ले लीजिए और short term 91 days 360 के अंदर अंदर हम पैसे वापस करेंगे जो हमारे question के लिए है वह खास बत यह है कि टी बिल जो होते है issue होते discount पर redeemed होते है पार जैसे deep discount bound अपने security analysis में पढ़ा है लोगों को अगर मुझे 91 days के लिए मैंने टी बिल issue किया टी बिल issue किया हों तो में जो होना में पैसे लूँगा में मतलब मैं RBI मैं पैसे लूँगा कम 100 से अब पैसे वापस करूंगा 100 तो बड़ा simple है और कुछ है नहीं है इसमें वो बोल रहा कि reserve bank of India sold 91 days praise rebel face value कितना है 100 तो redeem किस पे होगा face value यह जो 100 रुपया मुझे मिलेगा अग वही में लगाऊंगा कितना कम तो बताएं इस्यू प्राइस बॉंड जैसे यह जिल्ड देरा का 6% से डिस्कांटिंग कर लेंगे सब रेक्रिस में मैं क्या रखा प्रेक्टिस में बच्चो टाइप का दिल एज्यूम इस्यू प्राइस बी एक्स वगेरा वगेरा मैं सीधा सीधा कोशन कर रहा हूं इतना दिमाग तो चलना चाहिए आपका सर कैसे निकलेगा तो सीधा सीधा काम कर रहे हैं लिखोंगे कैल्कुलेशन ओफ इस्यू प्राइस ओफ ट्रेजरी बे तो सबसे पहले एक काम करो आपको फैक्टर चाहिए फैक्टर 6% कुछ ना दे आपको परेनम ही लेना है तो मुझे रेट कितने 1 देस कर चाहिए 90 बेस तो निकल सकता है या सर 0.06 91 divided by 365 65 प्लस 1 तो यह फैक्टर आजाएगा इससे हम डिस्काउंटिंग कर देंगे तो यह आ गया 0.06 इन्टो 91 दिवादे बाए 365 प्लस 1 तो यह फैक्टर आ गया 1. 1.0 1.49 6 ले लेता हूँ 6 ठीक है अब क्या निकल रहा है अब लिख रहा है इस्यू प्राइस फ्यूचर में कितना मिलने वाला सर रूपीज 100 डिवाइड किससे कर देंगे फैक्टर से तो यह चाहिए का इस्यू प्राइस इसको मेमोरी में ड़ला सर दिवाइड वाइड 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 से तो यह आ गया है रूपीज 98.53 सिंपल कुछ करना ही नहीं था तो यह पहला कोश्चन था बिलुकुल ही सिंपल कोश्चन मेरे चाहिए मुल्टिपल चोश्चन कास होता हमारे ऐसे फम में तो यह बिलुकुल बनता अगला कोश्चन देख लेए सर ज्याद अच्छा है कि आपके पास प्रैक्टिश मैन वलो हो ना तो मुझे दिक्कत नहीं सिधा-सिधा मैं यह सिखर रहा हूँ ठीक है देखते हैं इस कोश्चन में क्या लिखा हूँ इस कोश्चन की बात देखते हैं लिखा वंडरलेंड लिमिटेड हैस एक्शिस कैश रुपीश 20 लाक्स तो साहब ऐसा है कि वंडरलेंड लिमिटेड के पास 20 लाक रुपे कैश पड़ा हुआ है ठीक है इनवेस्ट करो और वो शॉट टर्म मार्केटीबल सिक्यूरिटीज चाहे कुछ भी उसमें इनवेस्ट करना चाहते हैं 20 लाक रुपे इनवेस्ट करोगे लेकिन समस्या ये है कि इनवेस्टमेंट करने पे खर्चा भी होने वाला है 50 लार रुपे इट मिंस मैं जो चाहता हूँ वो तो मुझे मिले साथ में मुझे 50 लार की भी रिकवरी करने पड़ेगी ठीक है जिस सिक्यूरिटी में आप पैसा लगा रहे हो उस पे एनवल येल्ड कितना पर्चेंट है 99 पर्चेंट एनवल बारा मैंने का तो कंपनी जाना चाहती है कि बताइए कितने पिरियट तक पैसा लगा है कि आप जो इनवेस्टमेंट कर रहे हो उस पे कितने की कमाई हो 5 पर्चेंट की मैं कोशन यह बोल रहा कि 20 लाग का 20 लाख लगा रहे हो ना तो 20 लाग का 5 पर्चेंट वो तो मिले ही मिले साथ में 50,000 जो खर्च है वो भी रिकवर हो जाए ब्रेक इवन तो मेरा खर्ची भी रिकवर हो जाए और उसके अलावा मैं प्रॉफिट भी कमा लूँ 20 लाग का 5 पर तो और यह जो जितना भी आ रहा है देखते हैं कितना रहा है मुझे कितना रिकवाइड इंकम कितनी चाहिए पॉइंट नबर वन कर लो हो तो पॉइंट नबर वन में न यह लिख लेता हूँ रिकवाइड इंकम रिकवाइड इंकम मुझे चाहिए कितना एक तो चाहिए मुझे इंटरेस्ट बीस लाग है बैए बीस लाग का कितना परशन जी पांच परशन तो यह तो दिख़रा एक लाग रुपए एक लाग रुपए और जो एक्सपेंसे हुए है मुझे वो भी चाहिए पचास जार तो मुझे चाहिए कितना मुझे चाहिए कम से कम एक लाग पचास जार तो अब कोशन यह हुआ कोशन बड़ा सिंपल है तो अब कोशन यह हो गया सर कि 20 लाक रुपए हम अगर आज लगाते है 9% के हिसाब से तो बताइए कितने मन्त में 15 लाक रुपए है जाएगा तो बस PM जैसा ही गरबा देता हूँ और भी shortcut है पर PM जैसे Let assume period of investment क्या वान ले PX तो हिसाब किताब कर लेते हैं कितना रुपए लगाना 20 लाक 20 लाक रुपए लगाएंगे कितने के हिसाब से 9% कितने period के लिए कास मुझे पता होता यही तो मैं तो total मिलाकर interest कितना आना कमाई कितने की हो जाना जी एक लाक पैचास एक इस equation को solve कर सकते हो क्या चलो करके देखते हैं सुनो ना क्या होता है इसको उठा कर यहाँ multiply कर देते हैं चलेगा ओके और यह वाला divide इतना match तो आता है X एक लाक पैचास जार इंटू बारा और यह वाला divide कर देते हैं 20 लाक इंटू 0.09 आंसर यह जाएगा एक लाक पचास जार इंटू 12 divided by 20 लाक डिवाड़ेड by 0.09 आंसर मंस में ही आएगा आंसर आ रहा है 10 मंस इसका मतलब की सर कितने पिरिट के लिए हमको पैसा लगाना कम से कम 10 मेहने के लिए पैसा लगाओगे तो फिर हमारा एक लाक पैचास जार रिक्कबर हो जाएगा पहला पॉइंट बदा दिक्कत नहीं है दूसरा पॉइंट यह पूच रहा है बताएगे मिनिममम पिरियट बताएगे मिनिममम पिरियट फार्द कंपनी टू इन्वेस्ट ब्रिक कि वन इट्स इन्वेस्ट में एक्सपैंडिचर अगना तो समझ गया भाई हमें नहीं कमाना है प्रोफिट नहीं चाहिए हमको पैसा all, it means, अगर मैं कुछ ना करूं, तो point number 2 यही solve कर दे रहा हूं, tension नहीं कतम, मुझे x निकालना है, लेकिन इस बार मेरी requirement एक लाग पच्छास जार की नहीं है, सिर्फ कितना कमाना है, 50,000, इंटू क्या हो जाएगा, 12, divided by, यहां क्या हो जाएगा, 20,00,000, इंटू 0.09, अंसर देख लेते हैं, अच्छा सर, यह तो बिल्कुल सिंपल है, 50,000, इंटू 12, divided by 20,00, divided by 0.09, अंसर आगया, 3.33 months, 3.33 months, इसका मतलब है, कि अगर आपको, सिर्फ expenses जो खर्च हो रहे हैं ना, सिर्फ उसी की recovery करना, तो 3.33 month के लिए investment करना दा चलिए, लेकिन आपको 50,000 भी कमाना और एक लाग उपर और कमाना, तो यह 10 मेने के लिए पैसे लगाना पड़ेगा, उससे कमे काम नहीं चलेगा, तो यह था हमारा question number कौन सा, second, note करने की ज़र्वती है नहीं, यह तो calculate order में हो जाएगा, अब बात करते है, question number, third, अब इसकी बात कर रहा है, this is jet company limited से, अराम से एक बार question read कर ले था, हमको दिक्कत नहीं होगे, चलो sir question, लिखा है, तियार हो, jet company limited issued, अब यहाँ एक नहीं चीज़ आगई भी, commercial paper, यह commercial paper कौन issue करते है, क्या government issue करते है, नहीं भई, नहीं, commercial papers issue होते है, बड़ी-बड़ी company issue करते है, उनको short term पैसों की ज़रत पढ़ती है, तो commercial paper issue कर सकते है, secure नहीं होते है, unsecured होते है, बाकी तो मैंने story कहां सुनाया हूँ, theory के साथ में सुनाया हूँ, यह भी वही situation है, जो पहले होती थी, पर इसमें दिक्कत है, commercial paper issue करोगे, कौन issue करेगा company, किसको public को, तो भई, public पैसा लगाएगी, तो लगाने से पहले देखेगी ना, यह company कैसी, credit rating agency से, हमें rating करवा नहीं पड़े, CDC बात उसके मेना काम ब्रोकरेज लगेगा, papers issue करेगा, stamp duty, और भी खर्चे हो जाते है, पाकी काम वैसी होता है, काम कैसे होता है, issue कैसे होता है, discount पर redeem कैसे, जैसे treasury bill, वैसे commercial paper, तो देखते हैं, commercial paper issue करना, चाहते है, कितने रुपेक issue करना, चाहते है, 10 क्रूर, as per the falling details, कभी issue कर रहे हो, 16 January को, अब maturity date कौन सी है, 17 April, किस्मत अच्छी की days दिया है, नहीं तो हमें क्या करना पड़ था, दिन गिनना ही पड़ते, number of days, और average due date पड़ते है, आपने CA IPCC में, तो ढ़ंग से आता है, दिन गिनना है, कोई हो देखते है, rate of interest कितना है, 12.04%, what was the net amount received by the company on issue of commercial paper, अच्छा, brokerage, rating charges, stamp duty, सब कुछ को क्या करना है, ignore, बस तो बात करता है, कितने रुपा है, 10 करोड, तो हमको मिलेगा तो 10 करोड नहीं, उससे कम, उसका present value ही तो मिलेगा, अब present value को हमारा rate कौन सा दिया है, 12.04%, तो चला फैक्टर निकल लेते हैं, तो फिर से लिखते है, Calculation of, Net Amount, Receipt, जो बही ऐसा है, Question में जो Requirement है न, वो लिखा करो, Net Amount Receipt, Sir, Receipt को RECD, हाँ, मैं तो यह हैं लिख रहा हूँ, by the company, ठीक है, तो सबसे पहले एक काम करते हैं, factor निकल लेकर, yes, factor, जिस से हमको discounting करना है, कितना 12 point, तो ऐसा करना है, 0.1204 into, कितना दिन, 91 divided by 365 plus 1, तो यह factor जाए, 0.1204 into 91 divided by 364, 5, 5 यह न, हाँ, plus 1, तो यह factor आ गया है, सर जी, 1.0, 300, 17, M plus में डाल देता हूँ, Sir, कितना लेना, मैं तो calculator में ही M plus में डाल देता हूँ, तो कितना लेना, कि सवाल ही पैदा नहीं होता, अब क्या करना, अब कुछ नहीं करना, net amount receipt, कितना रुपए, 10 क्रोर, Sir, 0000 लगाओगे, नहीं भाई, आप लगा लोगे, उसका present value, 1.17, तो देख लेते, answer कितना आ रहा है, PASS, M plus में डाल चुका हूँ, 10 divided by M is equal, 10 divided by 1.030017, तो हमको पैसा लगा, मिलेगा 9.70857, करोर, this is net amount receipt, ठीक है, यह 5 है, 5, तो बस, खतम question, यही question था, इसमें, बाकी कुछ नहीं है, alternative, आप X-Vax लगा के कर लो, जो बच्चपन में करती थे, उस तरह से हमकाम नहीं कर रहे हैं, तो यह question था, बड़ा simple question था, चले आगे, बच्चो टाइप के question है, अगला question देखते हैं, यह यह थोड़ा अच्छा देख रहा है, बड़ा, चलो जी, बड़ात के question को क्या लेका है, from the following particulars, calculate the, this is most important, effective rate of interest, मैं security analysis में ढंग से करवाय हूँ, effective का मतलब, और सुनो security analysis की दो बात ही छोड़ दो, मैंने basics में सिखवा रखा कि effective का मतलब क्या होता है, bond equivalent yield क्या होता है, फिर भी यहाँ थोड़ा सा बहुत याद दिला दूँ, effective मतलब यहाँ power वाला है न, effective rate of interest as well as the total cost, total cost of fund to the Bhaskar Limited, which is planning, फिर से क्या issue कर रहा है, CP commercial paper, issue price है 97550 और face value है, एक लाग तो interest का amount निकल जाएगा, maturity period कितना है, 3 months, और मैंने आपको एक बात बोला था, कि भी या, commercial paper में और भी खर्चे होते हैं, इसके अलावा, वही लिखावा, brokerage, rating charges, परैनम दे रहा है, परैनम यह होता है, stamp duty, तू कहता है कि भी commercial paper होने से बताओ, और total मेरा कितना खर्चा रहेगा, चलो, commercial paper issue कर रहे, तो पहले काम करते है, yield निकाल ले थे, equivalent yield बोलते है, bond equivalent yield, या, फिर rate of interest भी बोलोगी, तो चल जाएगा, yes, तो सबसे पहले, पहला वाला काम सुनो, मैं इस ही साब से करता हूँ, सबसे पहले, effective rate of interest, तो वही लिख लेता हूँ, effective rate of interest, तो एक काम करते हैं, पहले तीन मैने का rate of interest निकाल दे, तीन मैने का, कितना ब्याच, rate of interest for 3 months, तो rate कितना है गाजी, एक लाक, माइनस, नाइन सेवन, फाइफ फाइफ जीरो, डिवाइड मैने है, इशी कितने मैं हो रहा, नाइन सेवन, फाइफ फाइफ जीरो, इंटू क्या हो जाएगा, परसेंटेस, चेक कर लेते हैं, वन लैक मैनस नाइन सेवन, फाइफ फाइफ जीरो, डिवाइड मैन नाइन सेवन, फाइफ फाइफ जीरो, इंटू हंटर्ट, तो देखा जाए, तो दिख रहा है, टू पॉइंट फाइफ वान वन, परसेंटेस, ये तीन मैने का है, सर ये तीन मैने का, तो बारा मैने का, कितना, यास, अगर मैं ऐसे भी कर लूँ, तो भी चल जाएगा, लेकिन वो एफेक्टिव येल्ड नहीं कहल देना पड़ेगा, इतना है ना, 1.25, तो compounding कितने बार होगा, चार बार compounding होगा, compounding होता है, मैं क्या बोलना चाहता हूँ, आप समझ रहे हूँ, मैं ये बोलना चाहता हूँ, मान लो, भाई ऐसा है कि एक लाख रुपिया आप लगा रहे हूँ, रेट तीन मैने का है, तीन 50, तो मैं compounding लेते हूँ, मैं यहाँ समझा नहीं सकता, compounding आप मेरे basic of finance की class में देखोंगे, आपको मिल जाएगा, ठीक है, तो मेरे ख्याल से ये तो compounding का मतलब बच्चा भी जानता है, तो मुझे ज़्यादा detail में समझाने के ज़रुत है, नहीं, ओके सर, हम समझ जाएंगे करना क्या ही ये बता दो, तो करना क्या है, मैं सीधा-सीधा निकाल रहा हूँ, effective yield, अलग मार कुछ तो, effective yield, कैसी होगा मैं बता रहा हूँ, कित्मा आएगा है और factor, 2.511 divided by 100 plus 1, 1.02511 पावर क्या कर दूँगा, 4, 4 क्यों भई, 3 मंत है न, 4 बर कुंपोन है, into equal to, और into equal to, बस, minus 1 भी कर देता हूँ, ठीक है, और जो भी आया है क्या कर दूँगा, into 100, ये आपको मैं सिखा चुका हूँ, minus 1 into 100, तो ये आया सर, 10.43 पॉर्शन, this is 10.43 पॉर्शन, ये पहला कम है, ठीक है, ये अगर, जिनको, दिक्कत है इसमें, इसमें प्रॉब्लम है, होगी, होगी, तो इस वीडियो के description में में न, अब मैं ये समझा नहीं सकता न, सर, तो इस वीडियो के description में में मेरा पहले से uploaded है एक वीडियो, उसका link share कर दे रहा हूँ, तो भई उसको देख ले है, ओके सर, तो टोटल कोश्ट में क्या क्या आएगा, भाई, टोटल कोश्ट में क्या क्या आएगा देख लेते हैं, एक तो ये आपका effective yield पकड़ दो, 10.43%, इसके अलावा सर ब्रोकरेज भी तो हमारा खर्चा है, येस, तो वो भी तो add करना पड़ेगा, थोड़ा से उपर अभी ठीक, और इसमें क्या add कर ले, ब्रोकरेज, पर ब्रोकरेज कितना 0.15%, पर 3 मैंने का है, तो 3, 3, 3, 4, 4 से multiply कर ले थे, 0.15 into charge, तो ये आगे 0.6%, इसके अलावा rating charges भी है, rating charges क्यों लगता, पता है न, हाँ सर, पता है, rating charges का ले लो, ये दो पर है न, 0.5% और इसके लावा, stamp duty, ये भी वैसे ही है, यार, 0., हाँ, ये तो लगे गी न, जितने बार commercial paper issue करूँगे, उतने बार खर्चाएगा, 0.175 into 4, 0.7%, तो चेक कर ले थे, total cost कितना आएगा, 10.43, plus 0.6, plus 0.5, plus 0.7, तो ये आगे है, total cost कितना, 12.23%, तो ये भी question हमारा हो गया, ठीक है, वो कैसर, बस, simple question था, अच्छा question था, बागी question क्या picture, ये अच्छा, अगला question ले देते हैं, ये थोड़ा अच्छा था question देख रहा है, चलो जी, देख, देख क्या लेखा, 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 M Limited, has to make a payment on 30 January 2010, अच्छा भाई, M Limited है, M Limited कोई company होगी, और उसको, किसी और party को, किसी को देना होगा, बोले हमको जो payment देना है, वो देना 30 January 2010, को कितना और रुपिया देना, 80 लग, पर सुनो, 30 January को अभी टाइम है, आज की डेट कौन सी है, आज की डेट है, 31st October, अभी October चल रहा है, November है, December है, और 30 January को payment करना है, तो 80,00,00 का करोगे क्या, तो यह जो 80,00,00 रुपिया है, हमने यह decide किया है, कि हम इसको invest कर रहा है, bank certificate of deposit में, यह दो हमको बता है, और कितना पर्शन मिलेगा, 8 पर्शन यिल्ट, per annum on simple interest basis, ठीक है, what is the amount, फिर present value, 80,00,00,00, क्या बोल रहा है, it means यह हुआ, 80,00,00, I am limited, है इस टुपैमेंट करना, 80,00,00, 80,00,00, रुपै, हमारे पांस नहीं है, 80,00,00, मुझे पैमेंट करना है, तो में, और वो भी पैमेंट कब करना है, 31st October को, नहीं, 30 January को, आज की डेट कौन से है, 31st October, तो कोशन, कोशन बोल क्या रहा सुनना, कोशन यह बोल रहा है, 80,00,00, पैमेंट करना, मुझे 3 महने बाद, अभी पैसा है, कितना यह इंपोर्टन नहीं है, बुले, आज हम कितना इन्वेस्ट कर दे, कि जब 3 महने बाद निकाल ले ना, तो हमारा 80,00, 80,00, आजाए, present value निकाल ना, और कुछ है नहीं, और कितना परसेंट मिलेगा, मुले, 8% का yield दे रखा है, तो पहले क्या अगरे, तो लिखते हैं, calculation of, amount, to be, invested, now, तो पहले हमने काल रहा, factor, factor, कितने परसेंट, अच्छा, पहले दिन कितना, चलो, count कर लेते हैं, यहां count कर लेते हैं, days यहां लिख लेता हूँ, days, हमारे पास आज कौन सा रेट है, आज है, 31st October, आज का दिन छोड़ दो, November के दिन कितने हुए, 30, November, December कितने दिन का होता है, 31, यहां याद कर, average dream rate में नहीं देते हैं, और January का कितना होगा है, 30 दिन January का, तो टोटल में अगर 91 days के लिए investment हो रहा, 91 days, तो ठीक है, 91 days, पन्दा लग गया, फैक्टर नहीं कर लेते हैं, 0.08 into 91 divided by 365 plus 1, फैक्टर देख लेते कितना हुए, 0.08 into 91 divided by 365 plus 1, तो यहां गया, 1.01, 9945, इसको तो मैं M plus में डाल देता हूँ, टेंशन करता हूँ, अब क्या निकाल ले, अब जाएगा amount, कितना invest करना है यह निकल जाएगा, कितना रुपए चाहिए भाई मिचे, 91 days पात, 80 लाक, divide के से करना हूँ, 1.019945, तो फाइनल ही क्या जाएगा answer, 80 लाग divided by M plus equal to, तो हमें invest करना पड़ेगा, रुपीज, 78,000, 43,000, 558, ठीक, 559 लेलूंगे, चले, यह 9 लेला, ठीक, यह है मारा फाइनल अंसर, अब बिकार का कोशन मत करना, पतला लगा थियोरी में एक्षपर्ट होता, बोल रहे हैं, सर, कॉमर्शियल पीपल, तो पाच लाग के मल्टीपल में इस्यों हो सकते, कोशन को चैलेंज मत करना, ठीक, अची, यहां तक भी हो गए, कॉमर्शियल पेपर ही था नहीं, यह तो कॉमर्शियल पेपर नहीं था, ठीक है, ठीक है, ठीक है, सॉरी, सॉरी, फेस वेल्यू कितना है, सॉलाक, और येल्ड कितना दे रखा, सिक्स पर्शन परेनम, परेनम ही मानना, फॉर्टि-फाइव देज, ये तो वैसे निकल लोगे, क्या करना पड़ेगा, प्रेजेंट वैल्यू, तो पहला बहला काम करें, पाष्ट, करेंट प्राइस, तो वही जैसा कर रहा थे, पहले क्या निकल ले थे, फैक्टर, 0.06 into 45, कुछ दिन मिन का दो लिखा नही, 365 plus 1 का ले थे, 0.06 into 45 divided by 365 plus 1, तो यह आ गया, 1.00740, तो क्या मिन निकल जाएगा, अब करेंट प्राइस तो निकल ही सकता, करेंट प्राइस, रूपीस 100 divided by 1.00740, तो यह अंसर आ जाएगा, इसको एंप्लेस में डाला, 100 divided by MRC, 99.27 ले लो, 265 आ जा हुआ है, रूप में 27 ले लेते, रूपीस 99.26527, चले ले हैं, ठीक है, तो पहला दो कुछ था ही नहीं, करेंट प्राइस का मतलब वही प्रेजनेट वहीं, दूसरा बॉण्ड हाँ, मैंने कहा था ना, कि यह दोनों में अंतर है, एक है बॉण्ड इक्वेलेंट येल्ट, और एक है बॉन्ड इफेक्टिव येल्ड है, इफेक्टिव इफेक्टिव आया, तो फिर कुछ और, इफेक्टिव जैसी आया ना तो पावर, ठीक है, तो सर्फ अब हम दूसरा अगम कर लें, सेकेंड हम हमको निकालना बॉंड ये तो छे बर्षंट ही आएगा क्या वे इंको फी वाला कोश्चन है एक्विवेलेंट लेल्ट तो बस है गया तो बड़ा सिंपल है बॉंड एक्विवेलेंट ये बता हूं कि पैसम को कितना वापस मिलेगा सौ अभी हमें लगाना कितना है सर 99.27 divided by 99.27 इन 200 ये इंट्रेस्ट निकाल लो कितना पर्षंट इंट्रेस्ट आ रहा 100-99.27 divided by 99.27 इन 200 तो ये आगए 0.7354 पर्षंट पर प्रोब्लम ये है कि ये कितने दिन का है 45 45 पैतालिसी दिन का है ना ये तो तो मुझे परेनम बताना पड़ता है तो कैसे करते हैं यहां कर रहा हूं यह ऐसे हो का इसको कैसे करूंगे कि 0.7354 कितने दिनों का है 45 डेस का 45 डेस का तो 365 डेस का कितना इस बाँग्वेलन तिल्ट इन्टो 365 डिवाइट बए 45 अश्र की बात है कि आंसर कितना हा रहा 0.7354 इन्टो 365 डिवाइट बए 45 5.96% है मतलब कहीं गरवड हो गया है क्या 100-100 डिवाइट बए 1.00740 99.265 है इसको हो सकता है फ्रैक्शन की वज़ा से इसको नमे 265 कर रहा हूं ठीक है अब सैसे है रहा है इसको क्या कर लिया मैंने 265 100-99.265 डिवाइड बए 99.265 इन्टो 100 0.740 केतना अंतर आ गया है 100-99.265 डिवाइड बए 99.265 इन्टो 100 हां अंतर आ गया है यहां ऐसा है थोड़ा सा फ्रैक्शन हो तो कर रहा हो जाता है चलो इसको चैंज कर लिया है तो यह जो आया आपका 100 करने से तो अब बस इतना सा चैंज किया तो 100-99.265 डिवाइड बए 99.265 इन्टो 100 तो यह जो पर्षेंटेज आया यह आया 0.7404 पर्षेंटेज बस इसका मतलब यह समय थोड़ा सा गरबड हुआ थोड़ा सा उसमें बहुत ज्यादा प्रॉल्लम हो जाए यहां मुझे क्या करना था 99.265 तो यह क्या आया यह कितने दिन का है 45 तो परेनम निकालते यह सर परेनम तो हम निकाली सकते हैं तो परेनम कितना आएगा यह देख लेते हैं 0.7404 कितने दिन का है पर्षेंटेज है यह सर यह है 45 डेज का तो 365 दिन का कितना अंसर इन्टो 365 डिवाड़ेड़ बे 45 तो यह कितना परेनम परेनम और उतना ही आना चाहिए था प्रेक्टिस मैनुल में भी है उसने भी राउंड ओफ की वज़े से उसका 6.06 वगिर आया होगा आना तो 6 ही चाहिए था आंसर तो उतना ही आएगा तो अगर मैं कहता हूँ कि यह जो यिल्ड है यह बॉंड इक्लियलेंट यिल्ड है यस लेकिन प्रॉब्लम इसमें और इसमें नहीं प्रॉब्लम इसमें है मेरा जो थर्ड पॉइंट है अब की बार मुझे बॉंड एफेक्टिव इल्ड निकलना और आप भी जानते है अगर इफेक्टिव इल्ड निकालना हुटता तो मैं कैसे करता मैं क्या करता 0.7404 divided by 100 plus 1 तो मैं यहां लिखता 1.007404 और पावर वाला और पावर कितने तिन 365 लेना न डिवाड़िड बाए 45 वड़िवड माइनस 1 इन्टू क्या कर देंगे 100 तो यह आंसर आ जाएगा सर यहां पावर 8 भी कर सकती हो कि अगर 360 दिन तो आपके जो पीम है ना उसने पावर 8 कर दिया पर मैं जब सब जगा 365 ले रहा हूँ तो यहां क्यों 300 पैसे नहीं तो इसको शौल कैसे करोगे हां इंपोर्टन तो बात यही कि शौल कैसे किया जाएगा इसको तो सुनना विटें मैं क्या करूँगा डटी पावर यहां लिख रहा हूँ शौल कैसे करूँगा इसके बाद क्या करते थे हम स्क्वेर रूट कितने बार बार फिर माइनस वन उसके बाद डिवाइड़ बाए 45 और मल्टिप्लाई 365 नीचे वाले से डिवाइड उपर वाले से मल्टिप्लाई और फिर क्या करना इंटु एक्वल्टू कितने बार कर लेंगे बार यह तो हमको आता है डर्टी पावर पक्का चलो करके देखते हैं 1.007404 कितने बार स्क्वेर रूट बार एक तो तीन चार पाथ छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा माइनस वन डिवाइड़ बाए 45 इन्टू 365 प्लस वन इदर प्लस वन भूल गया है क्या प्लस वन ठीक फिर इन्टू इक्वल टू बार कितने तो तीन चार पाथ छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा यहां तक का काम हो चुका है अब इसमां वो जो बन जूड़ा है उसको क्या करना पड़ेगा माइनस और फिर पार्शनेटेज में लाना है तो इन्टू हंडट तो यह आ गया आंसर 6.16 पार्शनेटेज तो यह अगर मैं पहले उसने क्या मांगा पहले उसने आप से क्या मांगा था प्राइस जो आपने निकाला है पहले निकाला प्राइस दूसरे नंबर पर निकाला यह हलाकि यह दो दिया ही था और तीस नंबर पर में निकाला यह 6.16 पोश्ट तो यह कोश्चन थोड़ी सी महनत बेसिक और फाइनेस की क्लास का मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं लेक्शर वो देख ले न यह तो आपको बेसिक और फाइनेस बेसिक की कोश्चन है मुझे यह नहीं करवाने चाहिए बेसिक में मेरा हो चुका है पर ठीक है बच्चों के डिमांड की कि सर यह चैप्टर मनी मार्केट ऑपरेशन प्लीज करवा दीजी वो चैप्टर में अगला कोश्चन उठा रहा है चलो जी पढ़ते हैं मैं क्या-क्या दिमांड है जरा देखते हैं तो लिका AXY लिमेटेड इस अबल टू इश्यू इश्यू करना है कॉमर्शियल पेपर पचास लाग मान के जल रहा हूं की फेस वैल्यू कितने मंत के लिए फोर मंट के लिए रेट कितना 12.5 परशन प्रिजन वैल्यू निकल देंगे कॉमर्शियल पेपर एश्यू करोगे तो खर्च भी आएगे तो एक तो पच्चीस तो रुपए इसका खर्चा है ठीक है एक्स वाइ लिमिटेट इस रिक्वाइर तो मैंटें लाइन ऑप क्रेडिट एक लाग पचा बूले एक लाग पचास अर आपको भाई बैंक में भी जमा रखना पड़ेगा मार्जिन मनी मानक के चलो और यह आपको बाद में वापस मिल जाएगा तो सर इस पे अपॉर्चिर्टी कोश्ट एक लाग कॉमर्शियल पेपर इस्यू करने की वजह से मुझे एक लाग पचास अर मेरा ब्लॉक हो जाएगा चार मेने के लिए अपॉर्चिर्टी कोश्ट भी तो लेना पड़ेगा टेक्स का रेट कितना दिया है थर्डी पर्शन वाट इस दा कोश्ट ऑफ फंड आफ्टर टेक्स तो एक्स ए एक्स वाइ लिमिटेट फॉर कॉमर्शियल पेपर इश्यू दो मेच्यूरिटी कॉमर्शियल पेपर इस फॉर्माथ उपर भी दिया था तो आपको पूछ रहा क्या है कॉस्ट ऑफ फंड तो भाई सबसे बहले एक काम करते है फैक्टर निकाल लेते ताकि मैं इस्यू प्रेश तो निकल ला हूँ इस फैक्टर निकल ला हूँ इस्यू प्राइज निकल जाएगा सर आप पचास लाग को इस्यू प्राइज ले सकते हूँ कि हाँ ले सकता हूँ कोश्चन में लिया भी है दो तीन अल्टरनेटिव से करवा रखा पीम ने पर हम जानते है इस्यू प्राइज पचास लाग से कमी ले गए मैं इसको फेस वेली मल रहा हूँ डिवाड़ेड़ बाग वन पॉइंट जीरो फोर वन सिक्स सिक्स सेवा पचास लाग divided by馬 सिकल्टू पचास लाग divided by 1.0416666616 फोर्टीएट लेक्स इसका मतलब अगर मिलेगा मुझे तो फोर्टी एट लेक्स मिलेगा अब समझोंगे ध्यान से अबना मैं यहां दो कॉलम बना रहा हूँ पहला cost और दूसरा amount received net बिल्लकुल ध्यांस से जमना मैं क्या करने जा रहा हूं या आटोमेटिक से जा रहा हूं एक तो भाई मेरा interest को cost पकड़ लेज़े कितना रुपए 2 लाक और मुझे inflow कितना हुआ आज 48 लेक्स यहादा ठीक है ओक है इसके अलावा cost of placement of commercial cost of placement minus क्या करना पड़ेगा cost जो 48 लेक्स मिलेगा उसमें से भी तो मुझे कितना minus करना पड़ेगा 2500 तो cost जो interest था यह तो मेरा cost cost of fund हो गया और cost of fund में कितना जाएगा 4500 बात को समना 48 लाक आया आज हाथ में उसमें से 25 रुपए तो चला जाएगा न मेरा हां तो यह उसमें से 25 रुपए किस चला गया cost चला गया इसके अलावा मुझे और कोई खर्चा कि बैंक में भी पैसे जमा करना पड़ेगा minus deposits Sir deposits कितना करना पड़ेगा एक लाक पचास जाएगा और कोई चक्कर नहीं है टेक्स लेक्स का भी देख लेंगे तो चेक करते हैं कितना पैसा मिला net 48 लेक्स में से 25 ये minus 1 लाक पचास जार है तो मुझे net मिला 46 लेक 47 500 और cost कितना पड़ा 2 लाक प्लस 25 मुझे cost पड़ा 2025 00 सर ये एक लाक पचास जार cost नहीं है क्या ये पैसे तो वापस मिलेगा सर लेकिन सुनो अब opportunity cost तो लो कम से कम चार मेने कहा लूंगा ना बिटे थोड़ा से इंतिजार करो automatic आ जाए चलो जी यहां से आगे चल रहे है थोड़ी सी मुझे जगा लगेगी तो अब एक बार opportunity cost भी लिख लेता हूँ opportunity cost एक लाग पैचास जर्ग का 12.5% है ना 12.5% into 4 divided by 12 check करो opportunity cost कितना आ था यह आ गया रुपीज 6250 तो अब आप से क्या मांगा था cost of fund अब देखो मैं कैसे निकाल रहा हूँ cost of fund is equal to 2025 00 यह पर tax का rate दिया तो one minus tax करोगे खर्चे एक opportunity cost चाहो तो लो चाहो तो मत लो पर मैं हां ले रहा हूँ कि इस पर tax saving होना चाहिए कि आपको नहीं लगता कि अगर हमारा एक लाग परचेसर कहीं और रखते तो इस पर हम इंट्रेस्ट कमाते और इंट्रेस्ट कमाते तो टैक्स भी लगता मेरे ख्याल से तो लेना चाहिए पर PM को follow कर रहा हूँ पुरी तरह से हो सकता उसने बुला होगा actual जो expenses उस पर tax saving opportunity cost पर पन्ता नहीं कैसी assumption लिया है पर चलो ठीक तीन alternative किया और तीनों में opportunity cost पर tax saving नहीं लिया याद रखना divided मैं कितना पैसा आया मेरे 4647500 into 100 यह 4 मंत का निकलेगा तो सर इसी में निप्टाते है न इफेक्टिव तो नहीं पूछा है ना नहीं पर रेनम बेसिस पर पूछे into यह कितने मंत का 4 मंत का तो 12 मेने का कितना चलो जी तेयार हो यह तो यह आ गया 9.9.55% पर रहे हैं पर रहे हैं तो यह भी कोश्यन अगर देखा जाए तो कोश्यन अच्छा था वैसे फैक्टिंग टाइप का था थोड़ा सा फैक्टिंग में हम ऐसी करते थे इसके बाद और एक कोश्यन बच्चा हुआ है तो सुनो वह कोश्यन अच्छा है इस पेसली जो मनी मार्केट ऑपरेशन नहीं देखना आ जाते लेक्टिंग वह भी यह जाते कि बस वह लास्ट वाला कोश्यन हमको मिल जाए सर तो उन लोगों को यह पूरा लेक्टिंग करना हुए विडियो देख लेए तो इसके बाद लास्ट कोश्यन मत्चा हुआ है मनी मार्केट ऑपरेशन का डर्टी बगेरा कुछ है डर्टी प्राइस क्लीन प्राइस बगेरा तो अगले वीडियो इसके ज़स्ट बात आप यह मत सूच हो गी वह है क्लास इसके बाद मैं क्लास अप्लोट कर दूंगा यूटुब ने थेकर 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 थेक्यों